Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech YouTube channel. मैं हूं उमर तस्कीर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टॉपिक रिसर्च फीचर के बारे में। देखें किस तरीके से टॉपिक रिसर्च फीचर हमें हेल्प करता है ताकि हम अपने लिए जो भी हम नए टॉपिक्स लिखना चाहते हैं उनके लिए थोड़ी सी हमें इंसाइट्स मिल जाए, थोड़े से हमें आइडियाज़ मिल जाए, थोड़े हमें हमारे कॉम्पिटिटर के थ्रू आइडियाज़ मिल जाए। सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस पे जो रिजल्ट्स आते हैं, जो आपको टाइटल डिस्क्रिप्शन वहाँ पर दिखते हैं, जैसे आपने कोई भी कीवर्ड क्वेरी करी, ठीक है, जैसे मैंने करा Digital मार्केटिंग। अब Digital मार्केटिंग से related search engine result pages में जो भी रिजल्ट्स आएंगे उनके अपने टाइटल होंगे, डिस्क्रिप्शन होंगे, उसका अपना कंटेंट होगा, तो उसके बेसिस पर किस तरीके के सजेशंस हमें एक कीवर्ड के थ्रू मिल सकते हैं, ठीक है, किस तरीके के आइडियाज मिल सकते हैं, किस तरीके के हेडलाइंस के आइडियाज मिल सकते हैं, ये सारी चीजें हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगी टॉपिक रिसर्च के फीचर में। चलिए शुरू करते हैं। सीधे क्लिक करेंगे टॉपिक रिसर्च के फीचर पर और यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं टॉपिक रिसर्च में। अब देखते हैं कि किस तरीके से हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिलेगी। सीधे मैं पहले तो सबसे पहले एक कोई टॉपिक एंटर कर देता हूँ, Digital मार्केटिंग मैं एंटर करता हूँ और इसका स्कोप मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ। यहाँ पर यूएस इसका स्कोप सेलेक्टेड था तो मैं इसको एक बार कर देता हूँ इंडिया, ठीक है। रीजन अभी छोड़ देते हैं, अगर रीजन आप नहीं रखना चाहें, रीजन में कोई प्रॉब्लम नहीं, इसको इंडिया कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर अब आपको दिख रहा है, ठीक है, कि यहाँ पर बहुत सारे कार्ड्स आपको दिख रहे हैं। कार्ड्स क्या है, ये एक बहुत बड़ा ब्रॉड टर्म है, जैसे Digital मार्केटिंग, तो इसी के ये सब टॉपिक्स हैं, ठीक है। जैसे मोबाइल फोन हो गया, गूगल एनालिटिक्स हो गया, अब वीडियो गेम्स तो थोड़ा सा इररिलेवेंट है बट यहाँ पर आ रहा है तो बाद में हम लोग इसको देखेंगे। पहले तो रिलेवेंट वालों को पकड़ लो, जैसे गूगल एड्स है, Digital मार्केटिंग की बात होगी तो गूगल एड्स भी आएगा, गूगल एडवर्ड्स भी आएगा, social media marketing, affiliate, real time marketing, good news, digital marketing company, email marketing, ये सारी चीजें आ रही है। अब चलिए थोड़ा सा रिलेवेंट चीज को पकड़ते हैं। जैसे मैंने ले लिया गूगल एड्स को, ठीक है। अब Google ads sub topic as a sub topic of digital marketing कितना पॉपुलर, इसका वॉल्यूम कितना, ये सारी चीजें हैं। अब शो मोर करेंगे तो बहुत डिटेल मिल जाएगी हमें गूगल एड्स के बारे में, ठीक है। तो इसका सब टॉपिक का वॉल्यूम कितना है, इसकी डिफिकल्टी कितनी है और टॉपिक की एफिशिएंसी कितनी है, लो है या हाई है, ठीक है। अगर इस टॉपिक के ऊपर आप कंटेंट बनाते हो तो उसकी एफिशिएंसी कितनी होगी। अब यहाँ पर हेडलाइंस आपको दिख रही है, किस टाइप के हेडलाइंस पे बेस्ड आप कंटेंट बना सकते हो, ठीक है, कितनी पॉपुलैरिटी आप देख सकते हो यहाँ पर। जैसे ये वाला ग्रीन है, ठीक है, इसकी ऑडियंस ज्यादा है, अच्छी ऑडियंस है, रेजोनेंस अच्छा होगा इसका, ठीक है, और बैकलिंक्स भी इसके हाई होंगे, ठीक है। अब इसके बैकलिंक्स कम है, जैसे जैसे, क्योंकि ये जितना भी अगर आप थोड़ा सा इस चीज को मार करें, एसईओ जो है वो बैकलिंक्स के ऊपर बहुत डिपेंड करता है। बैकलिंक्स जो है ना वो डायरेक्ट रैंकिंग फैक्टर है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगर आप टॉपिक रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है, तो टॉपिक रिसर्च करके आप करना क्या चाहते हैं, टॉपिक को रैंक ही तो कराना चाहते हैं। तो जब रैंक कराना चाहते हैं तो आप अपने कॉम्पिटिटर के बैकलिंक्स जरूर देखेंगे। हाँ, ये थोड़े से फैक्टर्स बाद में होते हैं कि वो बैकलिंक्स की वैल्यू कितनी है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि आपके कॉम्पिटिटर के पास केवल 5 बैकलिंक्स हो वो रैंक कर जाए और आपके पास 50 बैकलिंक्स हो आप रैंक कर पाए। ये डिपेंड करता है कि आपके बैकलिंक्स की क्वालिटी क्या है। अगर कॉम्पिटिटर की बैकलिंक की क्वालिटी अच्छी होगी तो 5 बैकलिंक्स में भी वो रैंक कर जाएगा, वो सेकेंडरी फैक्टर है। लेकिन एक बार वॉल्यूम के टर्म से कि वॉल्यूम कितना हाई है सर्च करने का और उसके पास कितने ज़्यादा बैकलिंक्स है, इससे थोड़ा सा ये जो सिस्टम है ये इस तरीके से आपको रिपोर्ट देता है। उसके बाद क्वेश्चन बेस्ड टॉपिक्स हैं, जितने भी देखोगे आप गूगल एड्स से रिलेटेड क्वेश्चन बेस्ड टॉपिक्स हैं जो आपको हेडलाइंस बनाने में हेल्प करने वाले, जो आपको टॉपिक्स ढूंढने में हेल्प करने वाले। अब क्वेश्चंस भी बहुत तरीके से होते हैं, वेयर, why, how, what, ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस के बेसिस पे। तो ऑल है यहाँ पर।
अब देखेंगे तो इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस आप निकाल सकते हैं। तो एक बहुत अच्छी तरीके से आपको ये एक टॉपिक रिसर्च में हेल्प करता है। बेस्ड इसके पैरामीटर्स क्या है, इसके पैरामीटर्स हैं यही सारी चीजें, ठीक है, कि इसका रेजोनेंस कितना है, हाई ऑडियंस है और बैकलिंक्स कितने हैं, ठीक है, उसके बेसिस पे। चलिए एक और एक बार देखते हैं, फिर आगे की चीजों पे जाएंगे। जैसे यहाँ पर रिलेटेड सर्चेज भी हैं, ठीक है, साथ ही साथ तो सोशल मीडिया मार्केटिंग पे भी आएंगे एक बार। और सोशल मीडिया मार्केटिंग पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो आपको देखो सोशल मीडिया मार्केटिंग में उसी तरीके से दिखेंगे। अब यहाँ पर भी हाई रेजोनेंस और बैकलिंक्स कितने ज्यादा है, ठीक है। How to build your social media marketing strategy, ठीक है, अगर आप इस पर जाएंगे तो ये कंटेंट आपको दिख जाएगा। तो टॉपिक रिसर्च के साथ साथ आप इसका कंटेंट भी देख सकते हैं और वहां पर देख सकते हैं कि आपके लिए कितना काम कर रहा है। बाद में आप चाहे इसका सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, मतलब इसके बैकलिंक्स वगैरह के रिसर्च करने के लिए, तो वो तो आपको SEMrush के टूल में मिल ही जाएगा कि आप अपने कॉम्पिटिटर का URL डाल के उसके बैकलिंक की और बहुत ज्यादा रिसर्च कर सकते हैं। बाकी चीजें क्वेश्चंस है और इसकी एफिशिएंसी भी हाई है। अब ये सारे बहुत सारे फैक्टर्स को लेता है, जैसे बैकलिंक्स को लिया, वॉल्यूम लिया, डिफिकल्टी भी थोड़ी सी ज्यादा है क्योंकि काफी पॉपुलर वर्ड है सोशल मीडिया मार्केटिंग, बट ये अंडर आता है Digital मार्केटिंग के और टॉपिक रिसर्च में आपके लिए काम आ सकता है। क्वेश्चन वाइज स्पेसिफिक जो भी आप देखना चाहो वो देख सकते हो, ठीक है, रिलेटेड सर्च है। ये तो हो गया एक सेक्शन जो कार्ड्स का है। एक्सप्लोरर पे जाओगे तो और भी इसी टाइप की चीजें ही हैं ज्यादातर, और वो थोड़ी डिटेल्ड होंगी। जैसे सब टॉपिक क्या है, मार्केटिंग प्लेटफॉर्म, इसका कंटेंट आइडिया आपको मिल गया यहाँ पर, आप जाकर देख सकते हैं। और इस कंटेंट आइडिया में देखो फेसबुक एंगेजमेंट कितने ज्यादा है, बैकलिंक्स कितने ज्यादा है, टोटल शेयर्स इसके कितने ज्यादा है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप देख सकते हो। इसके ऊपर बहुत हाई नंबर ऑफ बैकलिंक्स है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर आप देख रहे होगे तो ये बैकलिंक्स के हिसाब से देख रहे हो, यहाँ पर मुझे लग रहा है बैकलिंक्स के हिसाब से इन्होंने शॉर्ट करके आपको दिखा दिया है सारे, ठीक है। तो ये सारे बैकलिंक्स के हिसाब से पॉपुलर टॉपिक्स है। ओवरव्यू में जाएंगे तो सबका थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया मिल जाएगा। जैसे टॉप 10 हेडलाइंस बाय बैकलिंक्स है, टॉप 10 इंटरेस्टेड क्वेश्चंस है, सब टॉपिक्स वाइज है, ठीक है, टॉप में है, ट्रेंडिंग में चाहो तो उसमें चले जाओ, वॉल्यूम वाइज है, टॉप और वॉल्यूम वाइज शॉर्ट है ये, ठीक है, टॉप और वॉल्यूम वाइज देखो ये हाई वॉल्यूम है, उससे कम है और उससे कम है, ठीक है, तो टॉप और वॉल्यूम वाइज है। आप चाहो तो ट्रेंडिंग को वॉल्यूम वाइज भी कर सकते हो। Then related searches है, ठीक है। तो Digital मार्केटिंग की जगह इस बार जैसे यहाँ पर Digital मार्केटिंग मैंने डाला था, अगली बार आप क्या करो, यहाँ पर digital marketing company in India डालो, क्योंकि रिलेटेड तो उससे भी कंटेंट आइडियाज मिल जाएंगे। और ये माइंड मैप बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। अब देखो जैसे यहाँ पर आपने ये इस टाइप की इमेजेस बहुत देखी होंगी सोशल मीडिया के ऊपर, बहुत बार शेयर होती है, बट ये आती यही से SEMrush के टूल से यही है, टॉपिक रिसर्च के टूल से यही है, कंटेंट रिसर्च के टूल से यही है। तो यहाँ पर पॉसिबल जितने भी कॉम्बिनेशन बन रहे हैं ना, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, वो सारे आप देख सकते हो। सोशल मीडिया मार्केटिंग है यहाँ पर, Digital मार्केटिंग के साथ अलाइंड है, तो ये कॉम्बिनेशन एक बन रहा है, ठीक है। इन कॉम्बिनेशन के बेसिस पर हेडलाइंस है, क्वेश्चंस है, ये सारी चीजें आप देख सकते हो। तो क्योंकि मैंने वहां पर सोशल मीडिया कार्ड को सेलेक्ट किया था ना, तो इसलिए ये माइंड मैप में ये सोशल मीडिया यहाँ पर ये आपको सोशल मीडिया वाला दिखाई दे रहा है, ठीक है। हम किसी और पर भी चलते हैं तो उससे रिलेटेड आपको मिल जाएगा। जैसे Digital मार्केटिंग और ब्रांड अवेयरनेस को पकड़ते हैं एक बार, Digital मार्केटिंग ब्रांड अवेयरनेस, तो अब ये देखो 6 innovative ways to increase brand awareness, 18 sneaky ways to build brand awareness, ठीक है। अब ये Digital मार्केटिंग के सब टॉपिक से रिलेटेड हेडलाइंस मिल गई, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस मिल गए। क्वेश्चंस तो टॉपिक्स में बहुत अच्छे होते हैं ना, क्योंकि देखो इन्फॉर्मेशन के बेसिस पर यूजर क्या सर्च करता है, वो अपनी क्वेरी टाइप करता है क्वेश्चन के फॉर्म में, उसको रिजल्ट चाहिए, उसको आंसर चाहिए, तो आप उसके लिए आंसर प्रिपेयर कर सकते हो इस तरीके से, ठीक है।
तो ये बहुत चीज़ है, रिलेटेड सर्चेस हो, तो ये छोटा सा टॉपिक रिसर्च का ऑप्शन है, बट टॉपिक्स बहुत सारे मिल जाएंगे आपको यहाँ पर, जो भी आपको पसंद आ रहा है। जैसे हम लोगों ने कार्ड्स पे गए थे, हम लोग एक्सप्लोरर पे गए थे, कार्ड्स में अगर हम लोग वापस आते हैं एक बार, ठीक है, तो कार्ड्स में यहाँ पर बहुत सारी जो आपको इन्फॉर्मेशन रखी थी उसको आप फेवरेट करना चाहो तो यहाँ पर फेवरेट आइडियाज में उसको ऐड कर सकते हो। बाद के लिए है सारी चीज़ें, जैसे किसी पे गूगल एनालिटिक्स पे मैं मोर करता हूँ, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, आप चाहो तो जैसे ये है ना, ठीक है, ये गूगल एनालिटिक्स अकेडमी है, इसको हमने कर दिया तो ये फेवरेट्स में आपको मिल जाएगी। तो बाद में मतलब कुछ आप शॉर्ट कर करके रखना चाहते हो तो आप रख सकते हो, ठीक है। कुछ कमेंट वगैरह यहाँ पर करना चाहते हो वो कर सकते हो, एक्सपोर्ट करना चाहते हो एक्सपोर्ट करके रख सकते हो, ताकि बाद में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो ये सीधे आपको उस वेब पेज पर ले जाएगा। तो इस तरीके से ये टॉपिक रिसर्च का ऑप्शन काम करता है। तो आशा करता हूँ सबको समझ में आएगा कि टॉपिक रिसर्च क्या है, किस तरीके से काम करता है, कैसे कैसे हमको टॉपिक्स ढूंढ के देता है। और अगर आपको ये टूल नहीं है, आपके पास पेड टूल नहीं है, तो अब भी आपके पास एक आइडिया जनरेट हो गया होगा किस तरीके से हम टॉपिक रिसर्च कर सकते हैं, ठीक है। आपने कीवर्ड डाला, अब क्या पॉसिबल क्वेश्चंस उससे बन सकते हैं, ठीक है। आप चाहो तो ये काम खुद कर सकते हो। अगर आपके पास पेड टूल नहीं है, आप एक एक्सेल बनाओ, आप लिखो कि क्वेश्चंस के टॉपिक कौन से इससे बन रहे हैं, ठीक है, और पॉपुलर टॉपिक्स कौन से बन रहे हैं इससे, ट्रेंडिंग टॉपिक्स कौन से बन रहे हैं, फिर उसका कंटेंट कैलेंडर भी बना सकते हो आप कि मुझे कैसे कैसे पोस्ट करना है। तो ये काम आप कर सकते हो। थोड़ा सा एक्सपीरियंस की जरूरत होती है इसमें, क्योंकि इतनी जल्दी शुरुआत में जो लोग आप लोग करियर में होते हैं उसमें प्रॉब्लम होती है। बट जो मैंने आपको शुरुआत में बताया कि इस टाइप की सीरीज बनाने का मेरा मतलब क्या है, जैसे RF हो गया, SEMrush हो गया, अभी और भी बाकी टूल्स आएंगे, मतलब यह है कि आप थोड़ा सा ये देख पाओ कि ये जो टूल है ये किस तरीके की फीचर्स हमें प्रोवाइड करता है और जो मैं फ्री टूल्स यूज कर रहा हूँ उसमें इसमें क्या डिफरेंस है। और बहुत सारे आपको यहाँ पर ऐसे फंक्शंस दिखेंगे, फीचर्स दिखेंगे जो सेपरेट टूल्स में भी अवेलेबल होते हैं। जैसे कंटेंट के लिए तो बहुत सारे अलग से भी टूल्स हैं, ठीक है, जैसे बैकलिंक के लिए, साइट ऑडिट के लिए बहुत सारे अलग से भी टूल्स हैं, ठीक है, मतलब सेपरेट केवल उसी पर्पस के लिए। जैसे मैंने बताया था ना आपको स्क्रीमिंग फ्रॉग है तो केवल ऑडिट के लिए तो बिल्कुल अलग से वो टूल है, तो उसको भी आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि इनमें से कितनी चीज़ों को आप फ्री टूल्स में आपके पास ऑप्शंस है जिनमें फ्री टूल्स को यूज करके आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कितनों के लिए आप फिर से नया कोई टूल लेना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं और बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज आपके पास रहेंगी हमेशा। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, पसंद आया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then a very good bye.